So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टाटा के कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे टाटा पावर के साथ। टाटा पावर की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने चार सौ सैंतालीस रुपये पचासी पैसे के लेवल पे क्लोजिंग दी है। वही अगर हम बात करें तो स्टॉक में अच्छी रैली देखने को मिली, जैसा हमने कल डिस्कस किया था उसी हिसाब से स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स भी यहाँ पर दिए। दस रुपये पचानवे पैसे के अराउंड तक की एक अच्छी तेज़ी स्टॉक यहाँ पर बता रहा है। और पाँच दिनों की बात करें तो स्टॉक अठारह रुपये बढ़ा है, एक महीने में चालीस रुपये। और आगे भी हमें उम्मीद है कि स्टॉक में बेहतरीन रिटर्न देखने को मिलेंगे, कंसिस्टेंसी के साथ ये शेयर आगे बढ़ेगा। वही अगर देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है, जैसे यहाँ पर इसकी डेट आ गई है और रिजल्ट से रिलेटेड, डिविडेंड से रिलेटेड, तो उन डेट्स को भी हम डिस्कस यहाँ पर कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें तो टाटा पावर में जो इसका रिजल्ट्स हैं वो रिजल्ट्स 8 मई 2024 को अनाउंस हो गए। साथ ही यहाँ पर जो फाइनल डिविडेंड है इसका, वो फाइनल डिविडेंड भी 8 मई 2024 को अनाउंस कर दिया जाएगा। तो बिल्कुल क्वार्टर फोर 2024 के रिजल्ट्स आने वाले हैं। और यहाँ पर अगर देखें तब तक स्टॉक में काफ़ी बड़े अपसाइड डाउन मोमेंटम रहेंगे और बड़े फर्म्स की ओर से कुछ टारगेट्स भी यहाँ पर दिए जा रहा है। यहाँ पर अगर देखें एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेशंस है कि ब्रेकआउट के बाद स्टॉक जो है 460 से 470 रुपये का जो लेवल है वो इजी यहाँ पर अचीव कर सकता है। और ऐसा कई बड़े फर्म्स की ओर से, बड़े एनालिस्ट की ओर से कहा जा रहा है। यहाँ पर अगर देखें जो गणेश डोंगरे हैं इनकी ओर से भी कहा जा रहा है कि स्टॉक में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आनंद राठी की ओर से 460 470 रुपये के अराउंड तक के टारगेट दिए जा रहे हैं, 425 रुपये तक के स्टॉप लॉसेस इनकी ओर से दिए जा रहे हैं। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर यहाँ पर नज़र आ जाती है। तो एक्सपेक्टेड है कि टाटा पावर में आगे भी एक ऐसा तगड़ा मूव हमें देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बारी आती है हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, टाटा स्टील लिमिटेड की हम बात कर लेते हैं। टाटा स्टील लिमिटेड में अगर हम देखें तो स्टॉक एक सौ उनसठ रुपये चालीस पैसे के लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ हमें नज़र आया है। एक रुपये साठ पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे तो शेयर में यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं। पिछले पाँच दिनों की बात करें तो पिछले पाँच दिन में भी ये शेयर पाँच रुपये बढ़ा है और एक महीने की बात करें तो स्टॉक में कई सारे फ्लक्चुएशंस है, बट एक आठ रुपये से अगेन इसने एक अच्छी रैली बताई दी थी। यहाँ पर एक न्यूज़ आ रही है TATA STEEL की अगर हम बात करें तो Tata Steel CEO raises concern और रेजिंग स्टील इंपोर्ट्स। तो यहाँ पर अगर देखें तो TATA STEEL के सीईओ ने यहाँ पर एक कंसर्न किया है जो स्टील इंपोर्ट है उसे राइज करने के लिए, तो इनकी ओर से ये चीज़ें कही गई है। तो ये भी एक बड़ी चीज़ कही गई है और इनका यहाँ पर कहना है कि वो एफ वाई ट्वेंटी फोर में और ऊपर तक ले जाने की कोशिश यहाँ पर करेंगे। एफ वाई ट्वेंटी थ्री की बात करें तो 126 मिलियन टन यहाँ पर इंपोर्ट था और इसे बढ़ाकर यहाँ पर अगर देखें लगभग 14% बढ़ाकर 144 मिलियन टन यहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी फोर में है। तो एक काफ़ी बड़ी चीज़ भी यहाँ पर नज़र आती है, काफ़ी बड़े नंबर्स यहाँ पर नज़र आते हैं और इन नंबर्स का भी एक पॉजिटिव इफेक्ट जो है इन शेयर्स के ऊपर पड़ने वाला है। तो यहाँ पर TATA POWER, TATA STEEL के लेवल्स हम देख लेते हैं कि अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स हमें किन पर्टिकुलर पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर पहले हम देखेंगे तो कल कुछ लेवल्स हमने डिस्कस किए थे। बिल्कुल स्टॉक में अगर देखें एक ब्रेकआउट मिला था, ब्रेकआउट के बाद एक अच्छी तेज़ी हमने देखी थी इस पर्टिकुलर शेयर में और आगे भी हमें उम्मीद है कि ऐसे ही रिटर्न देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक में फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ये वाले लेवल काफ़ी हद तक आईएमपी हो जाते हैं। यहाँ पर अगर देखें ऊपर से स्टॉक में रेजिस्टेंस फेस करता हुआ ये शेयर नज़र आ रहा है और साथ ही अगर हम देखें तो स्टॉक में यहाँ पर एक सपोर्ट भी देखने को यहाँ पर मिल जाता है। तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिल सकता है, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न शेयर में देखने को मिलता है। और अंदर ही अंदर भी अगर हम देखें अंदर की ओर भी तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक ब्रेकआउट यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। तो स्टॉक में पहले यहाँ से रेजिस्टेंस मिला, अगेन रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, डाउन साइड की ओर से सपोर्ट भी हमें देखने को मिलता है। तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिल रहा है और यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है और आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक में और एक जंप देखने को मिल सकता है और एक बड़ी रैली शेयर में हमें देखने को यहाँ से मिलने वाली है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए, यहाँ से भी एक अच्छे रिटर्न, एक अच्छी रैली जो है आने वाले टाइम में हमें देखने को मिल सकती है। अब बारी आती है हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, जो नेक्स्ट शेयर है हमारा उसका नाम है TATA POWER। तो TATA POWER में यहाँ पर अगर देखें कल जो पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे तब तो ब्रेकआउट हमें मिला ही, बट यहाँ पर ब्रेकआउट, अ, कंटिन्यू रहा, स्टॉक में रैली जो रही कंटिन्यू रही, यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया, साइडवेज मोमेंटम रहे, अगेन यहाँ से अगर देखें जो रैली है इसे ये कंटिन्यू रख रहा है, जो ये काफ़ी पॉजिटिव चीज़ हमें नज़र आती है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें कंसोलिडेशन के बाद ये शेयर आगे बढ़ रहा है, अच्छे ब्रेकआउट के बाद स्टॉक रिटर्न दे रहा है, तो आगे भी हमें उम्मीद है कि अच्छे रिटर्न देंगे और यहाँ पर इसने काफ़ी अच्छा सपोर्ट भी लिया है, तो आगे भी स्टॉक में बड़े जंप हमें देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो हमने डिस्कस कर ली है इस वीडियो में, तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank.